अगर आपको भी इस वीडियो में हम solve करेंगे और if sometime when roaring round a noble wild beets greets you with black stripes on a yellow ground just notice if he eats you this simple rule may help you learn best Bengal tiger to discern इसकी हिंदी हम पिछले वीडियो में देखी चुके हैं तो हम केवल इस वीडियो में answer ही चाटेंगे देखिये पहला प्रस्न है the Bengal tiger has black spots on his yellow body is true or false क्या Bengal चीते के सरीर पर काले दब्बे होते हैं बताए अब हाज ही होते हैं कि नहीं होते हैं तो होते हैं true हो जाए गए दूचरा one must be last animal should eat him up एक विक्ति को किसे साथ ना रहना चाहिए the Bengal tiger क्या हो जाए गए गए the Bengal tiger टी आई चाहिए दूसर एक उत्तर हो गया which of the falling is known as a noble beast किसको noble beast का जाता है तो बेंगाल टाइगर by whom the poem how to tell animal is composed कि इसके द्वारा लखी गई है इसके poet का नाम बदाना है आपको क्या नाम है इसका लेखा कि का है Caroline's Wells अगला है इस chapter को भी इसी paragraph को इसी में complete करते है देखिए इसके पर्ड़ एजर नाम होचलता है इसके पूंच रहे होचलने की चम्ता होती है सही बात है ट्रू होती है देखिए दब्बों से डखी होती है इसके नॉफवा पर लेपर्ड इस गवर्ड बिद इस पॉट क्या है इसमें लेपर्ड है एलियो टी एर्ड ठीक है इन दे स्टेंजा ही रेफर्स इस पद में ही किस से सम्मनित है तो ही यहां किस से सम्मनित है लेपर्ड से लेपर्ड लेपर्ड इसका उत्तर क्या है इसका उत्तर हो जाएगा मार्क्स अगला है लास्ट पराग्राफ हमारा फोर्थ जो आपको कसका रख करता है तीक है तो बियर विल अगें टच सम्बडी थाना तो इसका क्या हो जाएगा भाई तो बियर विल अगें टच सम्बडी वन मोर क्या हो जाएगा अच्छा दे रखा वन मोर क्या वन तो सम्बडी वन मोर क्या है नीचे अप यहर केंड बियर केंड विल अगें टाइट हग वालू को पैंचाना जा सकता है उसकी कसकर गले लगाने से यू इन दा फर्स लाइन ओप दे स्टेंजा रिफर्स यू तो यू किसके लिए आया इसमें रीडर के लिए I hope आपको अच्छे समझ में आया होंगे आपको अच्छा लग रहा तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब परें Thank you watching this video